Taarak Mehta ka Ooltah Chashmah.
Good morning, Gokuldham.
हम सबको आपस में मिलजुल के रहना चाहिए, सुख दुख बांटना चाहिए, इससे जीवन में प्यार और खुशियां बढ़ती है। वाह। Good morning Jethalal.
Good morning Bhide.
अरे रुको तो सही।
नहीं नहीं रुक सकता भाई।
अरे क्यों?
अरे दुकान पहुंचना है भाई।
अरे क्यों, बाघा और नटू काका छुट्टी पे है?
अरे नहीं भाई।
तो
अरे तुझे क्या इतनी पंचायत है, तू अपना सुविचार लिखना भाई।
हो गया लिख के।
तो कोई अच्छा वाला लिख।
एक मिनट, अच्छा वाला लिख मतलब तुमने पढ़ा मैंने आज क्या लिखा है?
नहीं।
तो क्यों बोला अच्छा वाला लिख? पहले पढ़ो फिर बोलो।
नहीं नहीं, अभी पढ़ने का टाइम नहीं है दोस्त।
नहीं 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 नहीं, अब तो पढ़ना ही पड़ेगा, उसके बाद ही तुम आगे जा सकते हो।
अरे यार तू,
नहीं नहीं पढ़ो पढ़ो।
अच्छा चल ठीक है चल।
हाँ चलो।
अरे अरे क्या कर रहा है?
नहीं नहीं नहीं, पहले पढ़ना पड़ेगा।
अरे भिड़े यार लेट हो रहा है यार ऐसा।
पहले स्विच। नहीं नहीं, कोई लेट वेट नहीं, नहीं कोई बचपना नहीं है, पहले सुविचार पढ़ो फिर जाओ।
अरे क्या बचपना कर रहा है भिड़े। ये माधु अभी देख रहे हैं यार।
हाँ
Hi, good morning.
Good morning Babita ji, good morning.
Good morning Bhide भाई।
good morning, good morning, good morning.
क्या कर रहा है?
Sorry.
कहना पड़ेगा बबीता जी, जब भी आपको देखो आप एकदम फ्रेशम फ्रेश दिखते हैं। क्या राज क्या है आपकी फ्रेशनेस का?
बस एक्सरसाइज, जॉगिंग, that's it.
नहीं नहीं, वो तो आपके साथ अय्यर भाई भी करते हैं रोज, लेकिन वो आपके जितने ऐसे फ्रेश दिखते नहीं है, कुछ तो अलग करते हैं आप।
मेडिटेशन,
हाँ देखा, निकला ना कुछ अलग निकला ना। <laughs> तो उसमें रोज क्या मतलब किस टाइप की दवाई खाते हैं आप?
दवाई।
अरे नहीं नहीं बबीता जी, Jethalal मेडिकेशन समझा। अरे मेडिकेशन नहीं रे, मेडिटेशन मतलब ध्यान धरना। किसी भी शांत जगह पे जाके मन को ऐसे एकाग्र करके आंख बंद करके ध्यान धरने को कहते हैं मेडिटेशन।
एग्जैक्टली।
पता है भाई पता है, <laughs> मैं तो ऐसे ही मजाक कर रहा था।
होगा? अच्छा तो चलो।
कहाँ?
अरे सुविचार पढ़ने, बिना सुविचार पढ़े दुकान जा रहा था ये।
जेठा जी, आप सुविचार नहीं पढ़ते? मैं भिड़े भाई के लिखे हुए सुविचार रोज पढ़ती हूँ।
Thank you Babita ji.
सुविचार पढ़ने से हमारे मन में पॉजिटिव विचार आते।
सुना Jethalal,
हाँ हाँ भाई सुना। <laughs> अरे बबीता जी मैं रोज भिड़े के लेकर सुविचार पढ़ता हूँ, आज क्या थोड़ा जल्दी में था इसलिए नहीं पढ़ा।
अच्छा,
बोल बोल भाई क्या है आज?
क्या है आज? मतलब मैं वहां पे क्या मेन्यू लिखता हूँ, क्या है आज खाने में?
नहीं नहीं मतलब आज क्या लिखा है? <laughs>
हाँ तो जाके पढ़ो ना, पढ़ सकते हो ना दूर से, क्या चश्मा लगला है?
पढ़ते हैं चलो।
हाँ
आइए बबीता जी आइए।
हम सबको आपस में मिलजुल के रहना चाहिए। अरे वाह, सुख दुख बांटना चाहिए, इससे जीवन में प्यार और खुशियां बढ़ती है।
वाह आत्माराम वाह, लेकिन एक वर्ड समझ में नहीं आया।
अरे आपका कुछ समझ में नहीं आता, वाह वाह क्यों किया?
नहीं क्या है, बाकी सब तो समझ में आया, लेकिन इसमें एक वर्ड समझ में नहीं आया।
कौन सा?
वो आत्माराम, ये मिलजुल के में जुल के मतलब क्या होता है?
मैं समझाता हूँ भिड़े। जुल के मतलब अय्यर में क्या होता है, घुल मिल के, मिल बांट के, मतलब अपने पास कोई अच्छी चीज हो तो उसे हमें सबके साथ बांटनी चाहिए।
हा? क्या?
मैं थोड़ा विस्तार से समझाता हूँ। एक ये नारियल मुझे दीजिए, वो बबीता जी को दे दीजिए। हाँ, मस्त मीठा नारियल था एकदम।
ओ Jethalal, काहीतरी समजावणार होता ना तू?
अरे हाँ हाँ, तो अभी आपने अपने लिए लाया हुआ नारियल मुझे दे दिया, मतलब आपने अपनी चीज मेरे साथ बांटी। बस यही होता है, मिल बांट के, मिलजुल के, घुल मिल के।
मेरे को कुछ समझ में नहीं आया, सिर्फ इतना समझ में आया कि तुम मेरा नारियल पानी पी गया।
कोई बात नहीं अय्यर, हम इसे मिल बांट के पियेंगे, ओके?
देखा अय्यर, अभी Jethalal की वजह से तुम दोनों के आपस का प्यार और बढ़ जाएगा।
Thank you, thank you Jethalal, thank you.
<laughs> ये लीजिए, चलो मैं निकलता हूँ। ओके ओके बबीता जी, ओके।
ओके चलो बाय। चलो मैं भी चलता हूँ। ओके
हाँ चलो बबीता।
हाँ जी, ओके, bye bye, see you.
bye bye.
हाँ विनय भाऊ, इस बार मैंने जल्दी फोन कर दिया है। हाँ, सीजन आते ही मुझे राजापुरी आम चाहिए, मतलब चाहिए, भिजवा ही देना। हाँ हाँ हाँ, इस बार लेट मत करना विनय भाऊ, पक्का। हाँ ठीक है ठीक है, ओके, अच्छा। हाँ नयन बहन, हाँ नयन बहन, हाँ हाँ, मुझे आपके ऑर्डर का याद है। नींबू का अचार मैं आपको 2 दिन में दे दूंगी। हाँ हाँ, डिलीवरी हो जाएगी, उसका टेंशन मत लीजिए आप। हाँ पक्का पक्का, अच्छा हाँ।
मधुबाई को फोन कर देती हूँ कि आपका डिलीवरी तैयार है। हाँ मधुबाई, जय श्री कृष्ण।
ओहो, माधवी तो एकदम बिजनेस वुमन लग रही है। अरे लग रही है क्या, बिजनेस वुमन है ही वो। हाँ, मेरी मधु को मस्त सरप्राइज देता हूँ।
आपका आंवला अचार और गाजर का अचार पूरा डिलीवरी तैयार है। हाँ तो आज मैं आपको दे देती हूँ। क्या बात कर रहे हैं, 2 दिन नहीं है आप? अच्छा कोई बात नहीं, आप आते ही मुझे फोन कर देना, मैं आपको डिलीवरी कर दूंगी। हाँ ओके ओके, अच्छा हाँ। हेमा, हेलो हेमा, कैसी हो तुम? अरे कितने दिनों बाद फोन किया। हाँ अच्छा, हाँ ओके, अच्छा अच्छा, हाँ बाय। ओह, सुविचार लेके अभी तक नहीं आए, इतना टाइम इनको, क्या बात। चाय रख देती हूँ, नहीं तो आते ही कहेंगे चाय कहाँ है?
हे रानी साहिबा,
आप कब आए, कब गए, कब आए? मतलब आप बाहर से कब आए, अंदर कब गए और बाहर चाय लेकर कब आए?
जब वो तुम ऑर्डर्स में बिजी थे ना फोन पे, तब मैं आया।
और ये चाय मेरे लिए है?
हाँ, खास तुम्हारे लिए बनाई मैंने ये चाय।
कशाला?
हर रोज कैसे मैं काम में बिजी रहता हूँ और तुम मेरे लिए चाय लेके आते हो, तो मैंने सोचा कि अभी तुम काम में बिजी हो तो मैं तुम्हें चाय बना के सरप्राइज देता हूँ।
ओ मेरे प्यारे आतू, thank you.
Most welcome Madhu. अब ये चाय पियो और बताओ कैसी बनी है।
हाँ, नहीं नहीं, मैं नहीं पीऊंगी,
माधवी, मैंने स्पेशली तुम्हारे लिए बनाई है।
इसीलिए तो मैं नहीं पीऊंगी।
है?
हम पिएंगे, हम साथ में पिएंगे उन दिनों की तरह।
ओ, किन दिनों की तरह?
याद है हम लोग घूमने जाते थे तब हम लोग एक कप में आधी आधी चाय पीते थे साथ में बैठ के।
अरे उन दिनों की तो बात ही अलग थी माधवी। उन दिनों भले ही चाय बढ़ती थी लेकिन प्यार बढ़ता था,
हाँ,
और चाय की एक एक चुस्की के साथ हम धीरे धीरे नजदीक आए। तुम्हें पता है माधवी, पहली बार तुम्हारा हाथ मैंने चाय का कप लेने के बहाने ही पकड़ा था।
और हमने एक चाय आधी आधी करके पी थी।
यस।
काय झालं?
एक मिनट यहीं रुक।
हाँ? कुठे गेले?
<clears throat> उन दिनों को फिर से याद करे।
हाँ चालेल।
ठीक है। रखो, ये लो।
काय रोमॅन्टिक वाटतंय।
हो ना, तो मैंने आज सुविचार भी ना ऐसे ही लिखा है।
रोमॅन्टिक सुविचार।
अरे रोमांटिक नहीं है, मैंने लिखा है कि हम सबको आपस में मिलजुल के रहना चाहिए, सुख दुख बांटने चाहिए, इससे क्या है प्यार और खुशियां बढ़ती है, है ना।
छान छान, मस्त मस्त।
अभी मस्त की ये चाय पियो और बताओ कैसे बनी, तुम्हारे लिए बनाई है।
आहा आहा आहा, मस्तच झाले आहे, सुंदरच, एकदम आपकी तरह मीठी मीठी।
हाँ हो कि नहीं? अरे वाह क्या बात है।
आप पीजिए।
नहीं मुझे वही पीनी है क्योंकि वो ज्यादा मीठी होगी अभी।
काहीतरीच।
अरे ये गोळ्या, आने से पहले बोल नहीं सकते?
आने से पहले कैसे बोल सकते हैं?
अरे मतलब आने के बाद बोल सकते थे ना।
आने के बाद बोला तो <clears throat> किया ना।
वाह छान हाँ छान।
हाँ, आपको डिस्टर्ब हो रहा है तो हम लोग बाद में आते हैं।
अरे नहीं नहीं बाळांनो, आओ आओ अंदर आओ।
हाँ अच्छा अच्छा,
अरे क्या हो, सोनू बिजी है अभी।
अरे हम सिर्फ सोनू के लिए थोड़ा ना आते हैं।
हाँ तो नाश्ता अभी तक बना नहीं है।
हाँ तो माधवी आंटी को बोलेंगे तो माधवी आंटी 2 मिनट में नाश्ता रेडी कर देंगे, है ना माधवी आंटी?
हाँ हाँ बरोबर है, आओ बच्चों बैठो, मैंने आज ही रवे के लड्डू बनाए हैं, खा के जाना। <laughs> बैठो बैठो।
वाह, आजा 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 गोगी आजा।
हाँ चल चल चल,
वाटलंच मला तुम लोग यहाँ पे नाश्ता करने ही आए हो।
भिड़े अंकल, हम इस सोसाइटी के एकमेव सेक्रेटरी से बात करने आए।
अच्छा बोलो क्या काम है?
वो क्या है ना
सरळ बस सरळ बस।
भिड़े अंकल,
बोले
सॉरी सॉरी, माननीय मान दुखली माझी, माननीय सेक्रेटरी जी, तो बात यह है कि हमारे क्लब हाउस की जो सारी इंडोर गेम्स है, जैसे कि carrom, table tennis, pool, cards table, ये सब अब पुराने हो गए हैं।
हाँ तो
तो हम चाहते हैं कि ये सारे पुराने गेम्स के बदले हमें आप नए गेम्स खरीद के दो।
अच्छा, तो फिर पुराने गेम्स का क्या?
उसको कबाड़ में दे देते हैं।
वाह वाह वाह, कितना इजीली बोल दिया ना, कबाड़ में दे देते हैं। अरे पुरानी चीजों को भी संभाल के रखना चाहिए।
तो फिर तो कुछ सालों बाद हमें क्लब हाउस को म्यूजियम घोषित करना पड़ेगा।
हाँ, फिर तो दूर दूर से लोग हमारे क्लब हाउस में पुरानी पुरानी चीजें देखने आएंगे। पुराने जमाने का टेबल टेनिस टेबल, पुराने जमाने का पूल टेबल, पुराने जमाने का कार्ड्स टेबल और पुराने जमाने का कैरम बोर्ड। प्लीज अंकल, नया खरीद के दे दीजिए ना।
हाँ प्लीज।
देखो सोसाइटी के पास अभी ये सब बदलने के लिए बजट नहीं है।
ठीक है, तो फिर बाकी कुछ खरीद के मत दीजिए, खाली कैरम बोर्ड नया बदल के दीजिए प्लीज।
हम लोग जब खेलते वक्त स्ट्राइकर को मारते हैं ना, तो स्ट्राइकर उड़कर हवा में एकदम एरोप्लेन जैसा बन जाता है।
क्या मतलब?
वो कैरम बोर्ड इतना उबड़ खाबड़ है ना कि कॉइन को टच ही नहीं होता, सीधा बाहर चला जाता है, खेलने का मन ही नहीं करता।
अरे मैंने कहा ना, सोसाइटी के पास अभी एक्स्ट्रा खर्चा करने के लिए बजट नहीं है।
बस क्या भिड़े अंकल,
बोली
बस क्या सेक्रेटरी अंकल, आप आपके सुविचार का पालन नहीं कर रहे हो।
अच्छा कैसे?
आज आपने ही तो लिखा था कि सबको मिल बांट कर रहना चाहिए, तो हम आपको मिलने आए तो हमें कैरम बोर्ड बांटो।
बांटिए बांटिए,
वाह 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 वाह, क्या अपने हिसाब से सुविचार बदला है। मैंने लिखा है कि आपस में मिलजुल के रहना चाहिए, कळलं?
जैसे आपको चाय से प्यार है ना, वैसे हमको गेम से प्यार है।
हाँ, हमें गेम्स खेलकर ही खुशी मिलती है।
सौ बात की एक बात, सोसाइटी के पास नए गेम्स खरीदने का बजट नहीं है। मैं आत्माराम तुकाराम भिड़े, गोकुलधाम सोसाइटी का एकमेव सेक्रेटरी, ये घोषित करता हूं कि क्लब हाउस के लिए अभी कोई भी नए गेम्स नहीं खरीदे जाएंगे। और तुम लोग भी अभी ये खेलकूद को छोड़ो, जरा अपने पढ़ाई पे और फ्यूचर पे ध्यान दो।
भिड़े अंकल, हम लोग फ्यूचर के बारे में भी सोचते हैं।
हाँ,
हम लोग इतने सेमिनार अटेंड करते हैं, ऑनलाइन नई नई चीजें सीखते हैं,
इतना सब कुछ करने के बाद थक जाता है, माइंड फ्रेश करने के लिए जब खेलने जाता है तब खेलने का मन ही नहीं करता।
और क्लब हाउस में पुरानी और टूटी हुई चीजें देखकर हमारा मन भी टूट जाता है।
सॉरी, लेकिन मैं इस मामले में कुछ नहीं कर सकता। जब सोसाइटी के पास एक्स्ट्रा बजट होगा तब ये गेम्स खरीदूंगा। हाँ?
बोली मान गया तुझे, मान गया। भिड़े अंकल के बारे में तूने जो भी कहा था ना, सब सही कहा था,
क्या कहा था गोळ्या?
जाने दो ना भिड़े अंकल, आप जान के क्या करोगे?
अरे आप जान के मतलब मेरे ही बारे में बोला ना तुमने, बोलो ना क्या कहा था?
अरे गोली गोगी तुम लोग कब आए?
कब से आ गए थे, लेकिन अब जा रहे हैं।
लेकिन अब जा रहे हैं।
क्यों
क्योंकि सेक्रेटरी साहब ने सोसाइटी के मासूम बच्चों का प्रस्ताव ठुकरा दिया।
बाबा?
अरे बोला ना मैंने गोळ्या, सोसाइटी के पास अभी ऐसा फालतू खर्चा करने के लिए बजट नहीं है।
हाँ? सुना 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 सोनू सुना, भिड़े अंकल के लिए अब हमारी गेम्स फालतू हो गई।
फालतू।
अब मैं इस जगह पे एक मिनट भी नहीं खड़े रह सकता।
अरे बैठ गया,
वो रवे के लड्डू आ रहे हैं ना,
तभी मैं सोचूं लड्डू खाए बिना कैसे जा सकता है, तेज डोक्यात भर लेना।
मैं तो जा ही रहा था, वो तो मुझे आपके सुविचार ने रोक लिया।
मेरे सुविचार ने?
हाँ।
कैसे?
आपने लिखा है ना सबको मिल बांट के खाना चाहिए।
अरे यानी परत सुविचार बदलला। मैंने क्या लिखा है, इंसान को जीवन में मिलजुल के रहना चाहिए, सुख दुख को बांटना चाहिए ताकि प्यार और खुशी बढ़े।
सेम सेम सेम, मिलजुल कर रहेंगे तो मिल बांट के खाएंगे भी ना, अकेले अकेले थोड़ी कोई खाएगा।
बरोबर है।
अभी माधवी आंटी रवे के लड्डू लेके आ रहे, उसके पहले मैं यहाँ से चले जाऊंगा तो फिर इंसल्ट हो जाएगी ना।
हाँ, माधवी आंटी की।
नहीं, रवे के लड्डू की।
ओ
रवे के लड्डू आ गए हैं।
क्या तर?
Thank you. हाँ thank you.
Welcome welcome.
अरे सावकाश बाळा।
अरे हळू हळू ते सगळे
मजा आ गया।
Thank you.
चलो हम लोग चलते हैं।
मैं कहाँ चलूं?
दोनों क्यों, कहाँ जा रहे हो तुम लोग?
वो हमें उससे बात करनी है।
हाँ तो जो भी बात करनी है यहाँ पे करो।
नहीं अंकल, प्राइवेट है।
हाँ प्राइवेट है, प्राइवेट।
ऐसी कौन सी प्राइवेट बात है जो हमारे सामने नहीं हो सकती?
आहो, प्राइवेट बोल रहा है वो, प्राइवेट। कैसे बताएंगे? जाऊ दे ना।
बाबा तुम्हें टेंशन नका घेऊ, मैं अभी गई और अभी आई।
ऐसी कौन सी प्राइवेट बात करनी होगी?
अरे फ्रेंड्स बताओ ना।
ये बताते हैं यार।
बोले क्या बात है, बोल ना।
बताते हैं यार।
पहले बताओ मुझे।
सोनू, मैं यही बोल रहा था कि अब तक हमारी सरप्राइज गिफ्ट फाइनलाइज नहीं हुई है।
मैंने इतने सारे तो सजेशंस दिए तुम लोगों को।
और उसमें से कोई काम का नहीं है।
हाँ यार, हमें ना गिफ्ट ऐसा चाहिए सिर्फ उसे देख के ना एकदम झटका लग जाए।
हाँ, उसे जिंदगी भर याद रहना चाहिए कि ये गिफ्ट हमने दी है।
पर फ्रेंड्स ऐसी गिफ्ट क्या हो सकती है?
हाँ यार, वो तो सोचना पड़ेगा। क्लब हाउस जाके सोचे। चलो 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 चलो।
कमाल है, फिर से सरप्राइज गिफ्ट देने की बात कर रहा है, और ऐसा गिफ्ट जो देख के झटका लग जाए। और ऐसा कौन सा गिफ्ट देने वाले हो और किसको देने वाले हो? पूछा तो भी बताया नहीं। ये सोनू भी ना टप्पू सेना के साथ रह के बिगड़ती जा रही है। आने दो उसके घर पे, उसी को पूछता हूँ।
दोस्तों, गोकुल धाम में सरप्राइज कब शौक में बदल जाए पता ही नहीं चलता। टप्पू सेना की सरप्राइज गिफ्ट की वजह से भिड़े का दिमाग फ्राई हो चुका है, और होना भी चाहिए क्योंकि गिफ्ट टप्पू सेना का है। और वैसे ही टप्पू सेना ने पहले ही भिड़े को बता दिया था कि गिफ्ट ऐसा होगा जिससे मिलेंगे सामने वाले को झटके। अब यही बात सोचकर भिड़े के दिमाग पर पड़ रहे हैं सवालों के फटके। गिफ्ट में क्या होगा, गिफ्ट कैसा होगा, ये सोचकर भिड़े को बहुत टेंशन हो रही है। दोस्तों, क्या लगता है आपको क्या होगा गिफ्ट में? हमारी मस्तीखोर टप्पू सेना ऐसे रोंगटे खड़े कर देने वाली गिफ्ट किसको देने वाली? जिसे वो गिफ्ट मिलेगा क्या वो खुशनसीब होगा या फिर उसे मिलेगा 440 वोट का झटका? आगे क्या होने वाला है ये जानने के लिए आपको देखना होगा अगला एपिसोड। लेकिन एक बात तो तय है, हमारी मस्तीखोर टप्पू सेना की सरप्राइज गिफ्ट की वजह से आपके घर पर छूटेंगे हंसी और खुशी के ठहाके। तो देखना ना भूलें taarak mehta ka ulta chashmah. देखते रहिए, हंसते रहिए।
For more updates, subscribe to our channel, click the show links and enjoy watching the videos.